तो भाई देख सकते हो जैसी मैं यहाँ क्या करता हूँ, कोई भी एक आईडी बनाता हूँ मतलब ईमेल की, तो मुझे यहाँ देखो क्लियरली मेंशन बताता है। यह हमको बताता है देखो sign in with your work account, नीचे बताता है work email id, अब इसमें एंटर करें। देन ये आपको नीचे बस एक ही ऑप्शन मिलता है फॉरगेट ईमेल का। और यहाँ हमें देखो नीचे का अगर आप दूसरे डिवाइस में देखोगे तो हमें यहाँ एक नीचे का ऑप्शन मिलता है क्रिएट अकाउंट का, बट इसमें देखो मुझे क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है और इसमें मैं email id इंटर कर रहा हूँ तो यहाँ से मेरा अकाउंट भी नहीं बन पा रहा है। तो सिंपल सा कहने का मतलब है इसको हम प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे आज और आपको मैं लाइव बताऊँगा कि आपको email id इसमें कैसे बनानी है और इसको कैसे खोलना है, जो भी आपकी आईडी है वो खुल जाएंगी इजी तरीके से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे आ जाना है। चलिए अभी उसके बाद आपको अपने मोबाइल में एक ब्राउज़र ऑलरेडी दिया जाता है, क्रोम ब्राउज़र आपको दिया जाता है आपके मोबाइल में। सिंपल से आपको क्या करना है, इसे ओपन कर लेना है। चलिए इसको ओपन कर लिया आपने, कुछ इस तरीके से आपका इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। अभी आपको क्या करना है, सर्च बार पे जाके आपको सर्च करना है गूगल। क्या सर्च करना है आपको, गूगल सर्च करना है। चलिए गूगल सर्च करने के बाद सिंपल से इसको आपको सेलेक्ट कर देना है। अब कुछ आपके सामने इस तरीके से पेज दिखाई देगा। इसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर देख सकते हो आपको एक ऑप्शन मिल रहा है साइन इन का। इस साइन इन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। देख सकते हो जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ ना तो मुझे यह देखो काफ़ी सारे ऑप्शन ये आ चुके हैं और यह देख सकते हो आपको भी क्लियरली ऐसे ही बताएगा। क्या बता रहा है आपको, ईमेल और फ़ोन। तो इसमें आपको क्या करना है, अगर आपकी email id ऑलरेडी है तो आप इसमें डाल सकते हो, अदरवाइज़ आपको यहाँ से न्यू क्रिएट करना है अपने मोबाइल में। इसके पहले आपके पास कोई ईमेल नहीं थी या थी आपको पता ही नहीं है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, नीचे का ऑप्शन मिलेगा क्रिएट अकाउंट का, इस पर क्लिक करना है। तीन इसके वास्ते ऑप्शन खुल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा फॉर माय पर्सनल यूज़, इस पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए इस पर क्लिक कर दिया आपने। अभी आपको इसमें फर्स्ट नेम है, अपना जो भी नेम है सिंपल सा उसको यहाँ इंटर कर देना है। देन यहाँ आपको यहाँ लिखना है जो भी आपका है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए इसके बाद अभी डेट ऑफ बर्थ अभी यह बता रहा है, आपको सिलेक्ट कर देनी है जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है। और सिंपल सा यह ईयर डाल देना है आपको, देख सकते हो मैं यहाँ डाल देता हूँ ईयर। और सिंपल सा यह जेंडर भी आपको सिलेक्ट करके अब आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और सिंपल सा देख सकते हो बेसिक डिटेल डालने के बाद आपको ये email id को एंटर करना है और ये email id आपको अपने अच्छे से डालना है। देखो जैसा मैं आपको बता देता हूँ, ये email id कुछ आपको बताने के लिए डाल रहा हूँ। और सिंपल सा देख सकते हो मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ, देखता हूँ ये email id है क्या। तो सिंपल सा ये email id हमारे पास है। तो सिंपल सा इसको क्या करना है, अभी आपको इतना ही ना, इसको आपको कॉपी कर लेना है। चलिए कॉपी कर लिया आपने, अभी नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। पासवर्ड यहाँ से आपको एक सेट कर देना है। चलिए हमने यहाँ से एक पासवर्ड भी सेट कर लिया। इसके बाद डबल हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो सिंपल से यहाँ देख सकते हो हमारे इसमें email id ऐसे बन चुकी है। अभी आपको इस पे क्या करना है, या स्किप पे क्लिक कर देना है। नीचे देख सकते हो इसके स्किप पे क्लिक करेंगे तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और आपका ये अकाउंट है ना यहाँ से बन चुका है। अभी आपको नीचे क्लिक करके इसे क्या करना है, आई एग्री पे क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ से हमारा अकाउंट यहाँ से रेडी हो चुका है और ये हमारा अकाउंट है ना, अभी इसको आपको कैसे लॉगिन करना है वो भी बता देता हूँ। तो चलिए अभी हम डबल से उसी पेज पर आ जाते हैं।
अब भाई आपको क्या करना है, देख सकते हो ये आपको बता रहा है ना ये work email का ऑप्शन नीचे एंटर करने का, तो सिंपल से इस पर क्लिक करके आपको क्या करना है, जो अपनी email id कॉपी करी थी, जो बनाई थी, उसको आपको सेम इसमें डाल देना है, नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और आपको अपना जो भी पासवर्ड बनाया था आपने वो पासवर्ड भी इसके अंदर एंटर कर देना है। तो आपका सिंपल सा अकाउंट ऐसे लॉगिन हो जाएगा। मतलब आपका जो इसमें अकाउंट नहीं क्रिएट हो रहा था वो प्रॉब्लम ऐसे फिक्स हो जाएंगी। और ये मेरे प्रॉब्लम नहीं था, ये मेरे एक सब्सक्राइबर्स का प्रॉब्लम था जो कि मैंने आपको बताया। वो इस तरीके से आप फिक्स कर सकते हो प्रॉब्लम को, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नए मोबाइल में ये इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है तो इसको मैं सॉल्व करके तरीका बता दिया हूँ। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेंगी। जब भी आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी वीडियो के साथ। Thank you for watching.